हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र बोर्ड परीक्षा 2024 देने वाले हैं उन सभी के लिए आज का वीडियो बहुत विशेष होने वाला है। ठीक है, आप चाहे क्लास 10 के छात्र हो चाहे क्लास 12 के छात्र हो, आप सभी को पता है कि आज 1 फरवरी है और आप सभी का जो बोर्ड के परीक्षा है 22 फरवरी से प्रारंभ होने वाला है। आप सभी के पास देखा जाए तो टोटल आप सभी के पास 21 दिन का समय शेष बचा है। देखिए, इस वीडियो को कुछ छात्र ऐसे होंगे जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े होंगे, उनके लिए ये वीडियो आज रामबाण साबित होने वाला है। ठीक है, कुछ छात्र ऐसे होंगे जो अपने जो सिलेबस को है 40 से 50% जो होता है पूरा कर चुके होंगे, और कुछ छात्र इस वीडियो को ऐसे भी देख रहे होंगे जो पढ़ तो रहे हैं लेकिन वो पढ़ाई में अपने कमज़ोर हैं। ठीक है, देखिए ऐसे छात्रों के लिए आज का वीडियो लाए हैं। बस जिस पॉइंट को बताने वाले हैं उन पॉइंटों को यदि आप ध्यान देते हैं तो आपको 100% की गारंटी देते हैं कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में टॉप करेंगे और अच्छे नंबरों से पास भी होंगे। बस आपको बस एक काम क्या करना है कि वीडियो जो है, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। आप यदि वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेते हैं तो आपको एक चार मूल मंत्र बताएंगे जो आपको बोर्ड परीक्षा में टॉप कराने के लिए ये मूल मंत्र हैं। यदि इन मूल मंत्रों जो चार आपको बताने वाले चार मूल मंत्र बस सिर्फ जान गए तो आप बोर्ड के परीक्षा में 100% टॉप करेंगे और गारंटी देते हैं आपको कि आप अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्ज़ाम में पास होंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या करना है कि आप सभी को पता है कि आपका आज 1 फरवरी है। आप 1 फरवरी को, 2 फरवरी को या 10 फरवरी को ये वीडियो देख रहे होंगे। ठीक है, देखिए आप 10 के स्टूडेंट चाहे 12 के स्टूडेंट, सभी का अपना एक सपना होता है कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम को टॉप करें और अच्छे नंबरों को प्राप्त करें। कितने छात्र ये होते हैं 95% तक नंबर लाने का प्रयास करते हैं या इससे भी अधिक लाने का विचार रखते हैं। ठीक है, अब देखिए फरवरी से पढ़कर भी आप ला सकते हैं 95% नंबर। अब ये कैसे होगा, आप बस वीडियो को बस देखते रहिए। देखिए आपको पता है कि आज 1 फरवरी है तो आपके पास जो शेष दिन बचा है, टोटल कितने दिन बचा है, 21 दिन। आपका 22 फरवरी से आपका हिंदी का पेपर आप सभी को पता है। ठीक है, 22 फरवरी से आप सभी का हिंदी का पेपर है, तो इसलिए आपका जो शेष दिन बचा है 21 दिन बचा है, ठीक है। देखिए आपको क्या करना है कि अपने अकॉर्डिंग जो आपकी क्षमता है उसके अकॉर्डिंग अपना एक टाइम टेबल सात से आठ घंटा का सेट करना है। और देखिए समय जो सेट करना है उसमें आपको क्या पढ़ना है यही आपके लिए सबसे ज़्यादा जानना जरूरी है। देखिए आपको पहले तो क्या करना है कि सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है कि सेल्फ स्टडी कितना अधिक से अधिक आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जो मूल मंत्र आपको बताने वाले हैं इस पे आपसे चर्चा करते हैं। ये आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में यदि इन पॉइंटों के यदि आप समझ गए तो बोर्ड के एग्ज़ाम में 95% तक अंक आसानी से ला सकते हैं, ठीक है। आप 21 दिनों तक जितना पढ़े हैं ठीक है, सिर्फ 21 दिन तक जितने पॉइंट को बता रहे हैं इन पॉइंटों को आप समझ लीजिए और इसको बस आप फॉलो कर लीजिए इक्कीस दिनों तक, ठीक है। आप देखेंगे मैक्सिमम क्वेश्चन, ठीक है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको जो पॉइंट बताएंगे इन्हीं में से आपके आने वाले हैं। पहले नंबर पे क्या करना है कि आप क्वेश्चन बैंक को पढ़िए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन बैंक में किसी के पास अवतार होगा, किसी के पास राजदीप प्रकाशन को होगा, किसी के पास विद्या क्वेश्चन। जिसके पास जो क्वेश्चन बैंक है सिर्फ उसे पढ़ ले। आपके पास इतना समय नहीं रह गया है कि आप पूरे किताब को पढ़ें बैठ के, ठीक है। आप पूरे किताब को नहीं पढ़ सकते हैं 21 दिन में। अब 21 दिन में क्या करना है कि सिर्फ क्वेश्चन बैंक जो है उसमें पढ़िए। उसमें भी आपका क्या है कि जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को आप ध्यान से देख के उनको पढ़ने का प्रयास कीजिए। देखिए इसमें लॉन्ग क्वेश्चन को याद करने में सभी छात्रों को कठिनाई महसूस होती है, ठीक है। अब देखिए लॉन्ग क्वेश्चन को आप कैसे याद कर सकते हैं, तो लॉन्ग क्वेश्चन को याद करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि जिस क्वेश्चन को आप याद कर रहे हो उसे आप लिख कर, ठीक है, लिख कर याद करने का प्रयास कीजिए। यदि आप उस क्वेश्चन को लिख के याद करने का प्रयास करते हैं तो वो क्वेश्चन से आपको दो फायदा होगा। पहले नंबर पे तो ये फ़ायदा होगा कि वो क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा। दूसरे नंबर पे फ़ायदा होगा कि आपकी जो राइटिंग होती है, राइटिंग में सुधार हो जाएगा, ठीक है, और लिखने का तरीका पता चलेगा कि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में लिखना कैसे है। तो आप जब भी लॉन्ग क्वेश्चन को याद करें, कोई भी सब्जेक्ट है, यदि लॉन्ग क्वेश्चन याद कर रहे हैं तो उसको लिख के याद करने का प्रयास करिए। देखिए आप क्वेश्चन बैंक पढ़ लेंगे, क्वेश्चन बैंक पढ़ने के बाद आप क्या करेंगे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप जान जाएंगे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लीजिए। अब इसके बाद दूसरे नंबर पे मूल मंत्र क्या है आपका, दूसरे नंबर पे आता है कि तीन साल का पेपर हल करें। अब देखिए तीन साल का पेपर हल करने के लिए बैठेंगे तो देखिए जब क्वेश्चन बैंक पढ़ेंगे तो उसमें आपके पिछले साल के क्वेश्चन दिए रहते हैं, ठीक है, उन क्वेश्चन को पढ़े रहेंगे और जब पढ़े रहेंगे तो इस पर जब आप तीन साल का पेपर हल करेंगे तो इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आपका क्या रिपीट होगा। रिपीट होने के क्या, रिपीट जब होता है तो उससे क्या होता है, आपका रिवीजन होगा। क्या हो जाएगा, रिवीजन होगा। देखिए कितने फायदे इससे हो रहे हैं, रिवीजन भी होगा। अब देखिए 2023 में टोटल कितने पेपर हैं सेट हुए थे, सात, प्रत्येक सब्जेक्ट के साथ सात पेपर हुए थे। और 2022 में और 2020 में, 2021 में तो आपका बोर्ड का एग्जाम हुआ नहीं था। तो 2023 में जितने भी पेपर हुए हैं, 2022 में जितने भी पेपर हुए हैं, 2020 में, उन सभी पेपरों को आप जरूर हल करें। ठीक है, देखिए पिछले साल के पेपरों से आपके मैक्सिमम क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं, तो आप पिछले साल के सभी जितने भी सेट हैं उसको पढ़ने का प्रयास करें। आपको पिछले साल के पेपर नहीं मिल रहे हैं तो आप मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट से जाके पिछले साल के पेपरों को देख सकते हैं। ठीक है, और उससे आप आसानी से पढ़ सकते हैं। जितने भी क्वेश्चन आपको मैथ का हुआ, इतिहास का मतलब सामाजिक विज्ञान हुआ, विज्ञान हुआ, जितने भी क्वेश्चन आपको करा रहे हैं उन सभी क्वेश्चन को आप कर लेंगे। सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही आपको बार बार कराते हैं। मैथ के क्वेश्चन को आप ट्रिक के माध्यम से बहुविकल्पी प्रश्नों को बोर्ड के एग्जाम में कैसे करेंगे आपको सिखाते रहते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है, दूसरे नंबर पे ये मूल मंत्र आपका रामबाण है कि तीन साल का जो पेपर पिछले साल के हुए हैं उन सभी पेपरों को आप हल करने का प्रयास करें। अब इतना काम कर लेंगे। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट तीसरा नंबर का है कि 2024 का मॉडल पेपर। देखिए आप 2023 का मॉडल पेपर उठा के देख लीजिए और पिछले साल के जो पेपर हुआ था उसको मिला के देख लीजिए। आपके जो मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के द्वारा जो जारी किया गया था उससे मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट हुए थे। सेम टू सेम क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम 2023 में आया था। तो इसलिए आप 2024 के जो मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है उसका संपूर्ण हल आप जरूर कर लीजिए। इसमें से आपको गारंटी देते हैं कि 40% तक अंक सीधे सीधे क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो आप मॉडल पेपर को जरूर हल कर लें। अब देखिए मॉडल पेपर आपको मिलेगा कहाँ से और इसका सॉल्यूशन कहाँ से मिलेगा, तो आप मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में चले जाइएगा। प्लेलिस्ट में जाएंगे, जिस सब्जेक्ट का आपको मॉडल पेपर चाह रहा है उस सब्जेक्ट का आपका प्लेलिस्ट बना है, उसमें से जाके आप चाहे सामाजिक विज्ञान, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, ठीक है, आप किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन चाह रहे हैं तो प्लेलिस्ट से जाके आप उसको देख सकते हैं। वहाँ पे आपको बताएं, पूरा पेपर के बारे में भी बताएं, उस मॉडल पेपर को जाके देख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे अगला इम्पोर्टेंट देखिए आपके सामने क्या है, चौथा नंबर का सबसे मूल मंत्र। तो देखिए आपको क्या होगा, देखिए इससे फ़ायदा क्या है, आपको फ़ायदा क्या, देखिए क्वेश्चन बैंक पढ़ेंगे, उसमें क्वेश्चन पढ़ेंगे, फिर आप पिछले साल के पेपरों को हल करेंगे तो यहाँ से जो क्वेश्चन पढ़े रहेंगे ये क्वेश्चन इसमें मिलेगा आपको। जो तीन साल के पेपर रहेंगे इसमें क्वेश्चन आपको मिलेगा, वो क्वेश्चन क्या होगा इसमें पढ़े रहेंगे, इसमें आपका रिवीजन हो जाएगा। रिवीजन करने के बाद जब मॉडल पेपर आप प्रत्येक सब्जेक्ट का हल करेंगे तो इसमें का क्वेश्चन आपको इस मॉडल पेपर में भी रिपीट होगा। देखिए आपको कितने बार रिपीट होगा, एक लाइन यहाँ पढ़ेंगे फिर यहाँ पे इसका रिवीजन होगा, फिर यहाँ पे पढ़ेंगे तो इसका रिवीजन होगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद सबसे लास्ट में क्या कीजिएगा कि जो आपके अनसॉल्व पेपर होते हैं, अनसॉल्व पेपर देखे होंगे आप, अनसॉल्व पेपर जो 2024 के अनसॉल्व पेपर रहते हैं, उन सभी अनसॉल्व पेपर को इसको लास्ट में हल करने का प्रयास कीजिएगा। यदि आप अनसॉल्व पेपर हल करते हैं तो आपको बोर्ड के एग्जाम में इन सभी अनसॉल्व पेपरों में से देखिए 40 नंबर तो आपको मॉडल पेपर से मिल जाता है। जब अनसॉल्व पेपर हल करते हैं तो इससे आपको जो शेष आपका तीस से बीस प्रतिशत तक जो होता है, तीस से बीस प्रतिशत जो अंक होता है आपको ये अनसॉल्व पेपर में से देखने के लिए मिल जाएगा। और जब अनसॉल्व पेपर आप हल करेंगे तो सभी जो यहाँ से क्वेश्चन बैंक से पढ़े हैं तो क्वेश्चन बैंक से यहाँ पे रिवीजन होता है। जब इस क्वेश्चन को करेंगे तो यहाँ पे रिवीजन होगा, यहाँ से पढ़ेंगे, जब इसको हल करना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे सभी रिवीजन होता है। तो आपका बार बार सभी क्वेश्चनों का रिवीजन होता रहता है और ये काम आप 21 दिन में आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। यदि आप सात से आठ घंटा डेली बाय डेली पढ़ते हैं, ठीक है, अभी से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। यदि सात से आठ घंटा पढ़ना स्टार्ट करते हो तो आप 21 दिन में बोर्ड एग्जाम में 95% ला सकते हैं। और आप सभी छात्र जो कमज़ोर छात्र हैं, जो टॉपर हैं, सभी छात्र आप अच्छे नंबरों से बोर्ड के एग्जाम में पास हो जाएंगे, ठीक है। जितने भी पॉइंट आपको समझाए हैं बस ये 21 दिन तक फॉलो कर लीजिए। यदि आप 21 दिन तक इसे फॉलो करते हैं, ठीक है, तो आप आसानी से अपने जो गोल अचीव है उसको अचीवमेंट प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी पॉइंट बताएं इस पर ज़्यादा से ज़्यादा आप ध्यान दीजिए। किसी भी पॉइंट पे यदि आपको प्रॉब्लम होता है, कोई भी क्वेश्चन में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका आंसर आपको हम तुरंत देंगे, ठीक है। तो जितने भी पॉइंट बताएं इस पॉइंटों को ध्यान देते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंटेज तो पहले ही गारंटी दिए हैं कि जितना पॉइंट बताएं यदि आप कर लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्जाम में 95% आसानी से ला सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।